तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ best five gaming laptops under eighty thousand जिनमें आपको बहुत ही अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस मिलेगी, नो थर्मल इशू मिलेगा, नो हीटिंग इशू मिलेगा, कमाल के laptops है, उनकी बैटरी बैकअप भी आपको अच्छी मिलेगी, वैल्यू फॉर मनी भी होंगे वो और अंडर बजट भी होंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही में प्रेस करें bell icon को ताकि आपको मिले हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि इन laptops को मैंने चुन चुन कर जो है सिलेक्ट किया है ताकि आपको अच्छे laptops मिले। तो इसलिए मैं आपको भी रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर हम नए हैं, प्रेस करें bell icon को ताकि आपको मिले हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले। सो दोस्तों, मैं आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात और बताना चाहता हूं कि ये जो laptops है आपके चॉइस के हिसाब से वेरी कर सकते हैं। आप बोलो के बाद में कमेंट्स में ये वाला पहले होना चाहिए, ये वाला पहले होना चाहिए। मैं आपको ये बता दूं कि मैंने इन पर बहुत ही रिसर्च की है, तभी मैं आपको ये पांच laptops दिखा रहा हूँ और बाकी आपके चॉइस के मुताबिक हो सकता है, लेकिन मैंने भी इनको अच्छे से देखकर ही चुना है।
चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं हमारे पांचवें नंबर के laptop की जानिब।
सो गाइस, यहाँ पर हमने पाँचवें नंबर पर रखा है Asus ROG Strix G, जिसका मॉडल नंबर है G five three one G T A L zero one seven T, जो आपको eighty two thousand nine hundred ninety में मिलेगा। इसकी रेटिंग्स की अगर हम बात करें तो फोर पॉइंट सिक्स है आउट ऑफ फाइव। अगर हम इसकी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का full H D anti glare I P S panel देखने को मिलेगा with one hundred twenty hertz refresh rate के साथ। इसके प्रोसेसर की बात करें तो इंटेल का i seven ninth generation nine seven five zero H देखने को मिलेगा with twelve M B cache which will boost up to which will boost up to two point six to four point five gigahertz. इसकी रैम की बात करें तो आठ जी बी की D D R four RAM two triple six M S Z देखने को मिलेगी, जिसको आप थर्टी टू जी बी तक एक्सपेंड कर पाओगे। दो स्लोट्स देखने को मिलेंगे, five hundred twelve G B S S D मिलेगी। अगर हम इसके ग्राफिक्स कार्ड की बात करें तो एनवीडिया का G T X sixteen fifty वाला चार जी बी का ग्राफिक्स कार्ड आपको देखने का मिलेगा, डी डी आर फाइव वाला। अगर हम इसके पोर्ट्स की बात करें तो तीन U S B three point one type A मिलेगा, H D M I two point zero एक पोर्ट मिलेगा, लैन पोर्ट मिलेगा, माइक इन और एक आर जे फोर्टी फाइव। अगर उसकी बैटरी की बात करें तो वन हंड्रेड फिफ्टी वाट की तीन सेंस वाली बैटरी मिलेगी आपको, which will last up to five to six hours in normal usage. अगर आप गेमिंग वगैरह करोगे तो आपको दो से ढाई घंटे आराम से मिलेंगे। इसकी कीबोर्ड की बात करें तो फुल आर जी बी कीबोर्ड देखने को मिलेगा आपको, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ज़ीरो मिलेगा, इसका वेट है टू पॉइंट फोर के जी और विंडोज़ टेन प्री इंस्टॉल्ड मिलेगा।
तो आप सोच रहे होंगे कि अक्सर ये रॉग स्ट्रिक्स जी जो है हर किसी वीडियो में चौथे या तीसरे नंबर पर होता है, लेकिन इस वीडियो में पाँचवें नंबर पर क्यों है दोस्तों? वो इसलिए क्योंकि अगर आप इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करोगे तो फुल्ली प्लास्टिक है, और दूसरी बात आपको इसमें सिर्फ दो स्लॉट्स मिलेगी five hundred twelve G B S S D की, इसमें आपको एच डी डी नहीं मिलेगी। और तीसरी बात आपको इसमें लेस बैटरी बैकअप मिलेगा और इसमें no U S B type C है, इसीलिए हमने इस laptop को पाँचवें नंबर पर रखा है। और अगर हम इसकी प्राइस की रेट देखें तो प्राइस की भी थोड़ा ज़्यादा ही है, एटी वन थाउजेंड है
इसके स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से। तो चलिए बढ़ते हैं अपने चौथे laptop की जानिब।
तो दोस्तों यहाँ पर हमने चौथे नंबर पर रखा है लेनोवो का लीजियन एल फाइव फोर्टी जो आपको seventy eight thousand nine hundred ninety में मिलेगा। अगर हम इसकी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का full H D anti glare I P S display देखने को मिलेगा with one hundred forty four hertz refresh rate के साथ। अगर हम इसके प्रोसेसर की बात करें तो इंटेल का I five nine three generation nine three double zero H देखने को मिलेगा with eight M B cache. अगर हम इसकी रैम की बात करें तो D D R four आठ जी बी की D D R four RAM two triple six M S Z वाली देखने को मिलेगी, जिसको आप थर्टी टू जी बी तक एक्सपेंड कर पाओगे और एक टी बी के एस एस डी मिलेगी, जो कि एक अच्छी बात है। अगर हम इसकी ग्राफिक्स कार्ड की बात करें तो एनवीडिया का जी टी एक्स का सिक्सटीन फिफ्टी वाला ग्राफिक्स कार्ड चार जी बी का देखने का मिलेगा डी डी आर फाइव वाला। अगर हम इसकी पोर्ट की बात करें तो दो U S B three point one मिलेंगे, एक U S B three point one type C मिलेगा, हेडफोन माइक्रोफोन कॉम्बो जैक मिलेगा और एक R J forty five port मिलेगा। अगर हम इसकी बैटरी की बात करें तो वन हंड्रेड सेवेंटी हर्ट्ज की थ्री सेल वाली fifty two point five watt की बैटरी आपको देखने को मिलेगी, which will last up to five to six hours in normal use. अगर आप गेमिंग वगैरह करोगे तो डेढ़ से दो घंटे आराम से मिलेगी। अगर हम बात करें इसकी ब्लूटूथ की तो आपको फोर पॉइंट टू ब्लूटूथ मिलेगा और इसका वेट है two point three K G, seven twenty H D web cam देखने को मिलेगा आपको, किंगस्टन लॉक एक मिलेगा, Windows and home plus M S Office pre install मिलेगा, जो कि एक अच्छी बात है।
तो दोस्तों ये था हमारा चौथा लैपटॉप। तो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं हमारा तीसरा लैपटॉप।
दोस्तों यहाँ पर हमने तीसरे नंबर पर रखा है आसूस का टफ, जिसका मॉडल नंबर है F X five zero five G T A L double zero seventy, जो आपको eighty one thousand nine hundred ninety में मिलेगा। अगर हम इसकी रेटिंग्स की बात करें तो फोर पॉइंट थ्री है आउट ऑफ फाइव। सबसे पहले अगर इसकी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का full H D I P S display anti glare देखने को मिलेगा with one hundred twenty hertz refresh rate के साथ। अगर इसके प्रोसेसर की बात करें तो core i seven nine seven five zero H देखने को मिलेगा, which will boost up to two point six to four point five gigahertz with twelve M B cache. अगर हम इसकी रैम की बात करें तो सोलह जी बी की D D R four RAM two triple six M S वाली रैम देखने को मिलेगी, जिसको आप थर्टी टू जी बी तक एक्सपेंड कर पाओगे। एन वी एम ई की fifty one five hundred twelve G B की M point two S S D देखने को मिलेगी, plus two point five inch की साटा एक्सपेंसिव स्लॉट आपको मिलेगा। इसकी ग्राफिक्स कार्ड की बात करें तो एनवीडिया जी जी फोर्स का G T X one six five zero D D R five वाला चार जी बी का ग्राफिक्स कार्ड आपको देखने को मिलेगा। इसके पोर्ट्स की बात करें तो एक U S B two point zero, दो U S B three point two, एक एच डी एम आई, एक ऑडियो जैक, एक आर जे फोर्टी फाइव और एक किंगस्टन लॉक आपको। और अगर हम इसकी वेट की बात करें तो टू पॉइंट ट्वेंटी के जी है आपको। इसके साथ R G B backlit keyboard मिलेगा, battery life up to four hours मिलेगी, एच डी कैमरा मिलेगा इसमें और विंडोज़ टेन प्री इंस्टॉल मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर हमने दूसरे नंबर पर रखा है एसर का नाइट्रो फाइव, जिसका मॉडल नंबर है A N five one five one five four, जो आपको seventy four thousand nine hundred ninety में मिलेगा। जिसकी अगर हम रेटिंग्स की बात करें तो फोर पॉइंट एट है आउट ऑफ फाइव। अगर इसकी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो सबसे पहले आपको फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का full H D anti glare I P S display देखने को मिलेगा with one hundred forty four hertz refresh rate के साथ। अगर हम इसके प्रोसेसर की बात करें तो इंटेल का I five nine three generation nine three double zero H मिलेगा with eight M B cache. अगर हम इसकी रैम की बात करें तो आठ जी बी की D D R four RAM two triple six M S Z वाली रैम देखने को मिलेगी, जिसको आप थर्टी टू जी बी तक एक्सपेंड कर पाओगे। दो स्लॉट्स देखने को मिलेंगे, टू टी बी मिलेगी एच डी डी और two hundred fifty six G B S S D.
दोस्तों, अगर हम इसके ग्राफिक्स कार्ड की बात करें तो आपको यहाँ पर एनवीडिया जी टी एक्स का सिक्सटी सिक्सटी टी आई का छः जी बी का डी डी आर फाइव वाला ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिलेगा। अगर उसके पोर्ट्स की बात करें तो एक U S B two point zero मिलेगा, दो U S B three point one मिलेगा, एक U S B three point one type C मिलेगा आपको, H D M I two point zero मिलेगा, लैन पोर्ट मिलेगा, माइक इन और एक आर जे फोर्टी फाइव मिलेगा आपको। अगर हम बात करें इसकी बैटरी की तो आपको यहाँ पर वन थर्टी फाइव वाट की चार सेल वाली बैटरी मिलेगी जो आपको सात से आठ घंटे आराम से देगी नॉर्मल यूजेज में। अगर आप गेमिंग वगैरह करोगे तो आपको सिर्फ ढाई से तीन घंटे मिलेंगे। अगर हम इसकी कीबोर्ड की बात करें तो सिंगल रेड कीबोर्ड मिलेगा आपको यहाँ पर, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ज़ीरो मिलेगा, seven hundred twenty H D web cam मिलेगा, किंगस्टन लॉक मिलेगा, विंडोज़ टेन मिलेगा। अगर हम इसकी वेट की बात करें तो टू पॉइंट थ्री के जी है खाली। तो हमने इसको दूसरे नंबर पर इसलिए रखा है क्योंकि सबसे पहले आपको इसमें वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले मिलती है, छः जी बी का ग्राफिक्स कार्ड मिलता है, टू टी बी की एच डी डी मिलती है, plus two hundred fifty six G B की एस एस डी मिलती है। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं अपने पहले लैपटॉप की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पर पहले लैपटॉप की बारी आती है और हमने यहाँ पर पहले नंबर पर रखा है एसर प्रीडेटर ट्राइटन 300 जो आपको sixty seven thousand nine hundred ninety में मिलेगा, जिसकी अगर हम रेटिंग्स की बात करें तो 4.6 है आउट ऑफ 5। अगर उसकी स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो 15.6 इंच का full H D anti glare I P S display देखने को मिलेगा विद सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। अगर हम इसके प्रोसेसर की बात करें तो इंटेल का I five nine three generation nine three double zero H मिलेगा with eight M B cache which boosts from two point four to four point one gigahertz. तो दोस्तों इसी के साथ अगर हम इसकी रैम की बात करें तो यहाँ पर आपको आठ जी बी की D D R four RAM मिलेगी two double six seven M S Z वाली, जिसको आप थर्टी टू जी बी तक एक्सपेंड कर पाओगे। एक टी बी की एच डी डी मिलेगी seven two hundred R P M वाली, plus two hundred fifty six G B की एस एस डी मिलेगी, दो मेमोरी स्लॉट्स मिलेगी जो कि प्लस पॉइंट है। ग्राफिक्स कार्ड की बात करें तो Nvidia GeForce G T X का सिक्सटीन फिफ्टी वाला चार जी बी का dedicated D D R five graphics card मिलेगा आपको। पोर्ट्स की बात करें तो एक U S B two point zero मिलेगा, दो U S B three point one मिलेगा, एक U S B three point one type C, एक एच डी एम आई, एक मिनी डिस्प्ले पोर्ट, एक ऑडियो जैक और एक किंगस्टन लॉक मिलेगा। अगर इसकी बैटरी की बात करें तो वन हंड्रेड थर्टी फाइव वाट की चार सेल्स वाली बैटरी आपको मिलेगी जो आपको आठ घंटे देगी नॉर्मल यूजेज में, लेकिन आप अगर आप गेमिंग वगैरह करोगे तो ढाई से तीन घंटे आराम से देगी आपको। उसी के साथ अगर हम इसकी कीबोर्ड की बात करें तो fully R G B backlit keyboard आपको यहाँ पर मिलता है, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है। इसमें ब्लूटूथ की बात करें तो आपको ब्लूटूथ 5.0 मिलेगा। उसकी वेट की बात करें तो 2.24 के जी है। तो दोस्तों ये था हमारा पहला नंबर का लैपटॉप और उसके पहले नंबर पे होने की वजह ये है कि एक T B H D D मिलती है आपको इसमें, plus two hundred fifty six G B की एस एस डी, प्लस दो मेमोरी स्लॉट्स मिलते हैं आपको। और इसमें as compare to other laptops इसमें आपको पोर्ट्स ज़्यादा मिलते हैं, अच्छी बैटरी बैकअप है, फुल आर जी बी कीबोर्ड है इसमें। प्लस इसमें जो बेस्ट थिंग है वो ये है कि इसकी प्राइस पॉइंट, इसकी प्राइस पॉइंट जो है दोस्तों बाकी लैपटॉप से कम है और इसमें स्पेसिफिकेशन उसके हिसाब से ज़्यादा है, तो इसलिए हमने इसको पहले नंबर पर रखा है। तो आशा करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना ताकि आपको मिलेगी हमारी वीडियो सबसे पहले। तो चलिए मिलते हैं नए।